नवंबर 2020 में जब से बिहार विधानसभा चुनाव का परिणाम आया है, तब से यह कयासें लगाई जा रही है कि नीतीश कुमार की सरकार कितने दिन तक रहेगी या जाएगी। ये बातें chirag paswan ने भी कई बार दोहरा चुके हैं अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में और tejasvi yadav भी कर चुके हैं अपने कई बयानों में। उसके बाद से ही कई राजनीतिक विश्लेषक और कई राजनीतिक एनालिसिस जो करते रहते हैं, वह भी कई बार कह चुके हैं कि नीतीश कुमार की सरकार यह पूरी टर्म पूरी नहीं कर पाएगी और बीच में ही madhyavarti chunav हो सकती है। अब देखना यह है कि जो यह सरकार नहीं चलने के दावे हैं वह कितना सही हो पाएगा। अभी जातीय जनगणना को लेकर जो एक माहौल बना, उसके बाद फिर बिहार के विशेष राज्य दर्जा को लेकर जिस प्रकार से माहौल बन रहा है, तो यह लगने लगा है कि नीतीश कुमार की मुख्यमंत्री बनने की और बने रहने की जो चाहत होगी वह कब तक स्थिर रहेगी। एक बात और है कि नीतीश कुमार का पॉलिटिकल स्टाइल और पॉलिटिकल कल्चर कुछ इस प्रकार से है कि वह पाँच से छः सालों में अपने साथी को बदलते हैं। जो देखा गया है 2013 में, जो देखा गया है 2017 में, जो देखा जा सकता है 2024 लोकसभा के पहले। तो हम देखेंगे कि किस प्रकार से नीतीश कुमार अपना साथी बदलते हैं या फिर उन्हीं साथियों पर भरोसा करते हैं। कई बातें हैं जो नीतीश कुमार बखूबी जानते हैं और यह भी बखूबी जानते हैं कि बिहार में सरकार कैसे और कब चलाई जाएगी और कब चलाई, कब तक चलाई जाएगी या फिर कब गिराई जाएगी, क्योंकि उन्होंने बखूबी दिखा चुके हैं 2017 में राती रात महागठबंधन छोड़कर कैसे एनडीए में शामिल हुए और 2010 में भी यह दिखला चुके थे कि नरेंद्र मोदी को नहीं आने की बात के दम पर जिस प्रकार अडिग हुए थे और नरेंद्र मोदी को बिहार विधानसभा चुनाव में 2010 में आने नहीं दिए थे। मगर समय बदलता है और 2020 में इतनी बार नरेंद्र मोदी को आने दिया जाता है और इतनी बार रैलियां करते हैं कि पूछिए मत। वही नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी को बिहार की सीमाओं से बाहर रोक देते हैं, मगर वक्त ने इतनी करवटें ली कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गए और नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री गद्दी भी छोड़कर 2014 लोकसभा में जाना पड़ गया। अब बातें आ रही है madhyavarti chunav की, तो दो विधानसभा का चुनाव तो होना ही होना है। वहां पर जदयू ने अपनी बातें कह चुके हैं और आरजेडी कह रही है कि हम कांग्रेस को अब लड़ने नहीं देंगे, दोनों पर हम खुद ही लड़ेंगे। लोक जनशक्ति पार्टी भी अपनी कैंडिडेट का दावा कर रही है, मगर जो मजबूत पक्ष है, जो मजबूत दावेदारी है, जो मजबूती रूप से chirag paswan कहते रहे हैं कि यह सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलेगी जब से परिणाम आया है तब से, और हम भी कई बार खबरों में सुनाते हुए ये बातें करते रहते हैं कि नीतीश कुमार 2024 के पहले क्यों नहीं कुछ ऐसा गेम करें कि उनके साथ तमाम विपक्षी दल आ जाएं।
नीतीश कुमार भी ये बातें आजमाना चाहते हैं और नीतीश कुमार ये तमाम बातें ये कहना चाहते हैं कि अगर जो उनकी जिस प्रकार से अध्यक्ष बदल रहे हैं जदयू के, तीन साल में तीन, दो साल में तीन अध्यक्ष कह सकते हैं, आरसीपी सिंह, पहले नीतीश कुमार, फिर आरसीपी सिंह और अब ललन सिंह, तो तीन अध्यक्ष तो जदयू देख चुकी है, मगर संगठन की चूल्हे क्यों कसी जा रही है? उपेंद्र कुशवाहा को क्यों यात्रा पर उतार दिया गया है? और प्रदेश अध्यक्ष भी युवा कह सकते हैं कि वशिष्ठ नारायण सिंह जिस प्रकार से उनके स्वास्थ्य कारणों में तमाम तरह की व्यवधान थे, उसके बाद वह शारीरिक रूप से उतने करने में सक्षम नहीं थे, तो एक और को अध्यक्ष बनाया गया उमेश कुशवाहा को। तो कहीं ना कहीं ये बातें दिखलाती है कि नीतीश कुमार आखिर एनडीए से उनका अलायंस कब तक रहेगा और जो ये तमाम जातीय जनगणना को लेकर जिस प्रकार से नीतीश कुमार प्रधानमंत्री से मिलते हुए नजर आए थे और इस बार जो दिल्ली बैठक में तमाम मुख्यमंत्रियों के बैठक के बाद जो बिहार आकर जो वो बातें कहे हैं, वो तमाम बातें कह सकते हैं कि इस वर्तमान सरकार को न केवल घेरती है बल्कि नीतीश कुमार एक अलग मुहिम में भी जुटे हुए नजर आ रहे हैं। बीजेपी भी इन बातों को समझ रही है कि नीतीश कुमार इतने साधारण खिलाड़ी नहीं हैं, फिर भी उन्हें उनके सीटें कम आने के बाद भी बीजेपी ने नरमी दिखाई और लगभग 31 सीटें अधिक आई थी बीजेपी की, फिर भी वह नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री के गद्दी पर बने रहने के लिए अपनी पूरी तरह से ताकत दी हुई है। कहना है कि कमिटमेंट अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी ने की थी, तो ये तमाम बातें अभी तक वो बातें तय है। एक बातें और है, अब विशेष राज्य का दर्जा का मुद्दा उठा तो जदयू के नेता कह चुके हैं कि विशेष पैकेज की मांग करेंगे क्योंकि ये बातें अब पुरानी हो चुकी है। तो जीतन राम मांझी विशेष राज्य की दर्जा को लेकर साफ अड़ गए हैं और नसीहत दे डाली है, नसीहत ही नहीं कह सकते हैं कि चुनौती ही दे डाली है कि नीतीश कुमार जी आप जाकर प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से फिर से गुहार लगाइए विशेष बिहार को विशेष राज्य के दर्जा के लिए और याचिका को पुनर् पुनर्याचिका में फिर से बदल दीजिए। तो ये तमाम बातें चलती रहेगी और हम लगातार खबरें सुनाते रहेंगे और दिखलाते रहेंगे कि क्या कुछ बिहार के घटनाक्रम में अभी हो रहा है। फिलहाल जो भविष्यवाणी है वह कब तक सही होगी या फिर नहीं होगी, ये कई बातें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निर्भर करती है। अभी के लिए हम इतना ही कहेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत, देखते रहिए Jhakas Bharat. चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी खबरें जा रही है। धन्यवाद।